boss के घर में सुबह सुबह छिड़ी जंग, बर्तन ना धोने को लेकर। तो आखिरकार क्या है पूरी खबर, आइए जानते हैं इस वीडियो में। सुबह सुबह live feed में देखा गया है कि वेल देखा आ, सभी के सभी मौजूद हैं, शमिता, राखी, करण और तेजस्वी। यहाँ पर तेजस्वी कहती है कि ये काफ़ी दिनों से ये जो बर्तन है ये धुले हुए नहीं है, ख़ास तौर पर एक पैन है जो कि काफ़ी दिनों से नहीं धुला है। वेल जो बर्तन धोने की ड्यूटी है वो अभिजीत बिचुकले की है और अभिजीत जो हैं वो नॉनवेज वाले बर्तन शायद नहीं धोते हैं क्योंकि उस पैन में अंडे बने थे, इस वजह से वो पैन जो है वो ऐसे ही का ऐसे ही है। हालांकि दो दिनों से जो बर्तन प्रतीक सहजपाल धोते हुए नजर आए थे, लेकिन अब यहाँ पर ये जो बर्तन है, ये जो पैन है, ये एज it is पड़े हुए हैं। जिसके बाद करण कहते हैं कि हाँ, मैंने भी देखा था प्रतीक ने बेसिकली उस जूठे बर्तन को जाकर स्टोर रूम में रख दिया था, तो ऐसे में हमें भी इस लॉजिक को फॉलो कर लेना चाहिए, हमें भी इस बर्तन को जाकर स्टोर रूम में रख देना चाहिए। जहां पर शमिता की एंट्री होती है, जो कि इस वक्त bigg boss के घर की कैप्टन है। शमिता कहती हैं कि तुम लोग ऐसा क्यों कर रहे हो, एक बर्तन को लेकर क्यों इतना मुद्दा बना रहे हो। जिस पर करण फिर से बहस करते और कहते हैं कि प्रतीक ने जब ये किया तो गलत नहीं था, तो मैं भी वही करूँगा, मैं जाकर बर्तन स्टोर रूम में रख दूंगा। तो वहाँ शमिता उन्हें रोकती हैं और डांटती हैं। इसके बाद राखी आती है। राखी कहती है कि चलो तुम लोग लड़ना बंद करो, मैं ही इसे धो देती हूँ। लेकिन तभी प्रतीक की एंट्री होती है और फिर बवाल होना शुरू होता है, यानी कि राखी भी रुक जाती है और नहीं धोती है। तो फाइनली बर्तन ना धोने को लेकर सुबह सुबह घर में मच गया है बवाल, जहां सभी कंटेस्टेंट्स आपस में भिड़ते हुए आ रहे हैं नजर। क्या कहना चाहेंगे आप इस खबर पर, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहें हमारा चैनल।